Hello dosto, Hindi Android Tips में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों अगर आप एक एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं तो आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन बार तो होगा ही। इस video में मैं आपको मोबाइल के नोटिफिकेशन बार की एक ऐसी सीक्रेट ट्रिक के बारे में बताऊंगा जिसकी मदद से आप नोटिफिकेशन पैनल में अपना फ़ोटो लगा सकते हैं या किसी और का फ़ोटो लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके दोस्त देखेंगे तो वो भी एकदम से चौंक जाएंगे और आपसे पूछेंगे भाई तूने नोटिफिकेशन बार में अपना फ़ोटो कैसे लगाया है। तो अगर आप इस ट्रिक को सीखना चाहते हैं तो इस video को पूरा एंड तक देखिए। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों video को लाइक कर दीजिए। अगर आप channel पर नए हैं तो यहां पर क्लिक करके channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन कीजिए और ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि आने वाली न्यू video की जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाए। इसके बाद दोस्तों आपको एक कमेंट कर देना है, एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर कीजिए। video आपको कैसा लगा एक कमेंट ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले आपको एक application download कर लेना है, इसका नाम है One Shade. इसका डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आप इस application को डाउनलोड कीजिए। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको इन तीनों ही परमिशन को ऑन कर देना है। परमिशन को अलाउ करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पर कलर्स पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर कस्टम बैकग्राउंड इमेज पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको सेलेक्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पर पहले मैं आपको दिखा देता हूँ नोटिफिकेशन पैनल में यहाँ पर मेरा कोई भी फोटो नहीं लगा हुआ है। अभी मैं आपको यहाँ पर फोटो लगाकर दिखाऊंगा। यहाँ पर आपको गैलरी को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपकी जो भी फोटो है आपको उस फोटो को यहाँ पर सेट कर देना है। जैसे कि मैं अपनी ये वाली फ़ोटो लगाना चाहता हूँ तो यहाँ पर आप इसे अच्छी तरह से क्रॉप भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर सेलेक्ट पर क्लिक करना है। अब दोस्तों आप देखेंगे मेरे मोबाइल के नोटिफिकेशन पैनल में मेरा फोटो लग चुका है, जो कि देखने में काफ़ी कूल लग रहा है, काफ़ी कमाल का लग रहा है। कोई भी बंदा देखेगा तो एकदम से चौंक जाएगा और पूछेगा भाई तूने ये कैसे किया है। तो अगर आपको ये video थोड़ा सा भी पसंद आया है तो इस video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दोस्तों आपको इसे हटाना है तो आपको दोबारा से application में जाना है, कस्टम बैकग्राउंड इमेज में जाना है और आपको यहाँ पर इसे रिमूव कर देना है। रिमूव करने के बाद दोस्तों फोटो हट जाएगा, आपका मोबाइल का नोटिफिकेशन पैनल पहले की तरह हो जाएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगली video में। Thank you.